10th पास कर ली, अब क्या चूज़ करूँ? मैथ्स, साइंस, कॉमर्स, आर्ट या एग्रीकल्चर, आखिर लूँ क्या? सो चलिए दोस्तों, आज हम 10th class पास स्टूडेंट के बारे में बात करते हैं कि उन्हें इलेवेंथ क्लास में कौन सा सब्जेक्ट चूज़ करना चाहिए। वो इससे पहले मैं उन छात्रों को शुभकामना देना चाहता हूँ जो अपनी 10th बोर्ड क्लास एग्ज़ामिनेशन में अच्छे मार्क्स के साथ पास हुए हैं, और उन छात्रों के साथ मेरी संवेदना जो छात्र फेल हो गए हैं, तो मैं उन छात्रों के लिए कहना चाहता हूँ कि आप निराश ना हो, क्योंकि किसी एक क्लास का रिज़ल्ट आपका पूरा जीवन नहीं बिगाड़ सकता है। आप फिर से एक बार ट्राई कीजिए और जो पिछली बार आपने गलती की उस गलती को सुधार कीजिए और नेक्स्ट ईयर अच्छे मार्क्स के साथ 10th class पास कीजिए। तो चलिए हम अपने मेन टॉपिक पर बात करते हैं, और जो हमारा मेन टॉपिक है वो है 10th के बाद कौन सा सब्जेक्ट चूज़ करना चाहिए। किसी ने कहा मैथ्स ठीक है, किसी ने कहा साइंस ठीक है, और किसी ने कहा कि कॉमर्स से बेटर तो कोई सब्जेक्ट है ही नहीं। लेकिन कोई मुझसे भी तो पूछे आखिर मुझे पढ़ना क्या है। अगर आपको भी नहीं पता कि मुझे 10th के बाद क्या करना है तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि यह वीडियो आप ही के लिए है। तो दोस्तों, बात कुछ ऐसी है कि पढ़ाई तो हम सभी के लिए ज़रूरी है, ये तो आप जानते ही हैं, क्योंकि बेहतर जीवन जीने के लिए और एक अच्छी नौकरी पाने के लिए दोनों ही केसेस में पढ़ाई बहुत इम्पोर्टेंट है। वैसे भी आजकल हर माँ बाप अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा देना चाहते हैं, इसलिए तो वे अपने बच्चों को अच्छे स्कूल में पढ़ने के लिए भेजते हैं ताकि वे आगे चलकर अपनी लाइफ में सक्सेसफुल बन सके। लेकिन बहुत से स्टूडेंट 10th के बाद कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या करें अब और क्या ना करें। अगर 10th के बाद आप एक सही सब्जेक्ट नहीं चुनते हैं तो आप आगे जाकर आपको मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। तो आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आपको 10th के बाद क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, कौन सा सब्जेक्ट चूज़ करना चाहिए और कौन सा सब्जेक्ट चूज़ नहीं करना चाहिए। क्योंकि जो 10th और ट्वेल्थ बोर्ड की जो स्टडी या फिर अध्ययन करने का तरीका रहता है, जो हमें 10th और ट्वेल्थ में पढ़ाया जाता है वो हमें कॉलेज एग्ज़ाम्स में आगे चलकर काम आता है। कॉलेज एग्ज़ाम्स के बाद हेल्प मिलती है।
ज़्यादातर लोग टेंथ में बिना सोचे सब्जेक्ट ले लेते हैं, जिनमें उनका इंटरेस्ट नहीं होता और फिर आगे चलकर उनका पढ़ाई में भी मन नहीं लगता। और मन नहीं लगता तो वो फेल हो जाते हैं और स्कूल छोड़ देते हैं, जो कि सबसे बड़ी गलती है। इसलिए टेंथ के बाद एक सही सब्जेक्ट को चुनना बहुत ही इम्पोर्टेंट है अपना अच्छा करियर बनाने के लिए। सो, हम जानते हैं कि हमें टेंथ के बाद कौन सा सब्जेक्ट चूज़ करना चाहिए, साइंस, कॉमर्स या आर्ट। फिर फिर क्या और कुछ इसके साथ हमें करना चाहिए, जैसे टेंथ के साथ साथ किसी स्ट्रीम में डिप्लोमा लेना। सो, मैं आपको वन बाय वन सभी सब्जेक्ट के बारे में बताऊंगा कि आर्ट, साइंस, कॉमर्स, मैथ्स और ये क्या क्या होते हैं, इनमें क्या क्या पढ़ाया जाता है और इन सब्जेक्ट के बीच में क्या डिफरेंट है और इनमें से कौन सा बेस्ट है आपकी कैपेबिलिटी भी कैपेबिलिटी के अनुसार। क्योंकि हमारे देश में सभी छात्रों को दसवीं तक एक से सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं। टेंथ के बाद टेंथ के बाद उन्हें जनरली स्टूडेंट को चॉइस करने के लिए मैथ्स, साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स ये सब्जेक्ट मेन रहते हैं, जो आपको टेंथ क्लास पास करने के बाद चूज़ करने पड़ते हैं। पहला सब्जेक्ट है हमारा आर्ट। आखिर आर्ट सब्जेक्ट सब्जेक्ट को बहुत ही लो सब्जेक्ट माना जाता है और कहा जाता है कि फिफ्टी परसेंट से कम मार्क्स वाले स्टूडेंट ही आर्ट लेते हैं। बट ये उनका एक वहम है, क्योंकि आर्ट में भी बहुत ज़्यादा स्कोप है जॉब का। अगर आप प्रोफेसर बनना चाहते हैं, एक राजनीतिक नेता बनना चाहते हैं, वकील बनना चाहते हैं या इंग्लिश, हिंदी, संस्कृत में प्रोफेसर बनना चाहते हैं तो आपको आर्ट ज़रूर लेना चाहिए। सो आई होप कि आपको आर्ट के बारे में सारी जानकारी मिल चुकी होगी कि आर्ट लेकर हम क्या बन सकते हैं। और जो हमारा नेक्स्ट सब्जेक्ट है वो है कॉमर्स। कॉमर्स सब्जेक्ट को आर्ट से थोड़ा ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया जाता है। अगर आपके टेंथ में सिक्सटी परसेंट है तो आपको कुछ स्कूल्स आर्ट्स देने के लिए अलाउ करते हैं। अगर आपके सिक्सटी से कम हो तो कुछ स्कूल्स कॉमर्स देने के लिए अलाउ नहीं करते। अब बात करते हैं कि हम कॉमर्स से क्या-क्या बन सकते हैं। तो हम बात करते हैं, आप बैंकिंग लाइन में जा सकते हैं, कंप्यूटर वर्क कर सकते हैं या किसी बैंक में सीए बन सकते हैं। अगर आप जनरली बात की जाए तो आप कंप्यूटर ऑपरेटर बनना चाहते हैं तो आप कॉमर्स लीजिए।
तो आई होप आपको कॉमर्स के बारे में भी सारी डिटेल क्लियर हो गई होगी कि कॉमर्स लेकर हम क्या बन सकते हैं। उसके बाद हमारा आता है साइंस स्ट्रीम। साइंस स्ट्रीम को कॉमर्स, आर्ट इन सबसे ऊपर माना जाता है और इसे थोड़ा ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया जाता है, क्योंकि आपको पता ही होगा कि आज का युग जो है वो विज्ञान का युग है और जो साइंस स्ट्रीम की डिमांड है वो आगे चलकर बहुत रहती है, इसलिए ज़्यादातर स्टूडेंट साइंस लेते हैं। बट जिनका पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं होता है उन्हें साइंस नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इसमें थोड़ी ज़्यादा पढ़ाई करनी पड़ती है और अगर कम पढ़ाई करने वाले स्टूडेंट ले लेते हैं तो वो एलेवेंथ तो निकाल लेते हैं बट ट्वेल्थ में फ़ेल हो जाते हैं और वो फिर उसके बाद पढ़ाई में मन नहीं लगता और फिर वो फ़ेल हो जाते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप पढ़ाई में थोड़े से भी कमज़ोर है तो साइंस ना लें। अब बात करते हैं हम कि साइंस लेकर हम कौन सी नौकरी पा सकते हैं। तो साइंस लेकर जो जॉब पाने पाने की बात है उसमें आप इंजीनियर बन सकते हैं, डॉक्टर बन सकते हैं और साइंटिस्ट बन सकते हैं, एक मेडिकल ऑफिसर बन सकते हैं। सो अगर आप डॉक्टर, इंजीनियर और साइंटिस्ट बनना चाहते हैं तो आपको साइंस लेना चाहिए। सो आई होप आपको सभी टॉपिक्स के बारे में क्लियर हो चुका होगा कि हमें 10th के बाद कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहिए। अगर आपको अभी भी क्लियर नहीं हुआ है तो आप कमेंट करके हमें पूछ सकते हैं कि सर हमें 10th के बाद कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहिए। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और अगर आपके दोस्तों के पास भी कन्फ्यूज़न है कि हमें 10th के बाद कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहिए तो ये वीडियो आपके उन दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि वो भी अपना कन्फ्यूज़न दूर कर सके और 10th के बाद अच्छा एक सब्जेक्ट चूज़ कर अपना करियर बना सके। So we will meet in next video. Take care.